Hello guys, welcome back to my channel Durgesh में। आज मैं आपको आलू के पराठे बनाना बताऊंगी। तो पहले आलू को अच्छे से उबाल के फोड़ लें। अब फोड़ने के बाद उसमें बारीक हरी कटी हुई मिर्च डालें। उसके बाद बारीक कटे हुए धनिया डालें। अब इसमें लाल मिर्ची पाउडर डालें। नमक डालें अपने स्वाद अनुसार। गरम मसाला डालें और इसे फिर अच्छे से मिला लें। अब आटा भी गूंद लें। अब लोई बनाएं, इसको थोड़ा सा बेल लें। उसके बाद इसमें आलू रखें, ज़्यादा आलू ना भरें, नहीं तो फिर वो बाहर निकलने लगेंगे। इसको अच्छे से जो है कि चारों तरफ से देखिए, जिस तरह से इसमें दिखाया जा रहा है उस तरह से कर लें। अब इसको बेल लें। तवे पे सबसे पहले रिफाइंड लगा लें। उसके बाद इसमें पराठा रखकर दूसरी साइड हमने पलट दिया है। देखिए इतने अच्छे से सिक चुका है ये। अभी अब इसमें तेल लगाएं। देख सकते हैं कितने अच्छे से सिक रहा है पराठा। ये देखिए अब पूरी तरह से पराठा सिक चुका है और कितने अच्छे से फूला हुआ भी है, देख सकते हैं आप। अब ये बनकर रेडी हो चुका है पराठा और इसको चटनी के साथ खाएं। ये मैंने टमाटर की चटनी बनाई है। आप, अगर आप जानना चाहते हैं मैंने कैसे बनाई है तो मैंने शॉर्ट वीडियो भी डाल रखा है, आप उससे, उसमें जाके देखें। और ये देखिए अंदर से aalu ka paratha कितना अच्छा लग रहा है। और आप अपने फैमिली के साथ चटनी के साथ आलू के पराठे ज़रूर खाएं। अच्छा लगा हो वीडियो तो कमेंट में ज़रूर बताएं, शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब तो चैनल को ज़रूर करें। Thank you.